Hi mommies, welcome back to my channel mommies and kiddos. तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि आप sabudana water अपनी बेबी को कैसे दे सकते हैं। तो मेरा बेबी अभी सेवन मंथ का हो गया है और वो जब 6month का हुआ तब से मैंने उसको sabudana water स्टार्ट कर दिया था। ये बहुत हेल्दी होता है। अगर आपका बेबी अंडर वेट है तो उसका weight gain करने में बहुत हेल्प करता है, बहुत अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है। तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। तो आपको अगर आपका बेबी 6month का हो गया है तो आप sabudana water उसको ज़रूर दें। मैं अपने बेबी को sabudana water कैसे देती हूँ वो मैं आपसे शेयर करूँगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि जो भी मेरे वीडियोज़ आते हैं उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें टाइम टू टाइम। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 2 स्पून sabudana और इसको लेके मैं अच्छी तरह से मिक्सी में इसको ब्लेंड कर देने वाली हूँ ताकि जो मुझे फाइन सा पाउडर है वो उसका तैयार होके मिल जाए। तो यहाँ पे sabudana में बहुत अच्छा स्टार्च होता है और तो बेबी के मसल को भी गेन करने में बहुत हेल्प करता है और उसको बहुत अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है। तो इसीलिए आपको अगर आप 6month के बेबी को स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले उसका वाटर ही स्टार्ट करना है। ये डॉक्टर्स भी सजेस्ट करते हैं कि आप डायरेक्ट sabudana ही ना स्टार्ट करें बेबी को, आप वाटर स्टार्ट करें और इसके बाद आप धीरे-धीरे उसकी क्वांटिटी बढ़ाएं। पहले स्टार्टिंग में आपको 1 टीस्पून 2 टीस्पून ही देना है ताकि आपको ये भी पता चले कि बच्चे को अच्छा लग रहा है कि नहीं, डाइजेस्ट हो रहा है कि नहीं। इसके बाद आप उसकी क्वांटिटी धीरे-धीरे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है और इसका फाइन सा पाउडर तैयार हो गया है। अब मैं इसको बॉइलिंग वाटर में डालने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप पानी ले लिया है और इसके बाद मैं इसको 1 स्पून जो है वो पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है। तो यहाँ पे मैं इसको बॉईल होने दूँगी बहुत अच्छी तरह से। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू इसको मिक्स भी करते रहना है ताकि जो sabudana है वो चिपके नहीं। तो यहाँ पे मेरा वाटर तैयार हो गया है बॉईल होके। तो मैं इसको अभी ठंडा होने के लिए रख दूँगी गैस बंद करके। तो, तो जब भी ये ठंडा हो जाएगा थोड़ा तो आप इसको स्टेन करके ले सकते हैं। तो इसका सिर्फ वाटर चाहिए हमको, तो ठंडा हो जाए इसके आप स्टेन कर लें और इसके बाद ये वाटर मैं निकाल दे रही हूँ। तो इस वाटर को आप चाहें तो बेबी को सिपर है बेबी का उसमें दे सकते हैं, या फिर आप बेबी के बॉटल में दे सकते हैं, जो मिल्क वाली बॉटल आती है उसमें दे सकते हैं, या फिर आप बेबी को ऐसे ही पिला सकते हैं अगर आपका बेबी पीता हो तो। तो मैं मोस्टली दे देती हूँ श्लोक को उसके सिपर में, तो वो उससे भी पी लेता है। तो मतलब डिपेंड करता है कि आपका बेबी किस तरह से पिएगा, तो आप उसको इस तरह से दे सकते हैं। तो thank you so much guys for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और अपने बेबी को ये sabudana water ज़रूर दीजिए। ये बहुत अच्छा होता है, बहुत हेल्दी है weight gain करने में।